आज हम बात करेंगे सबसे खुबसुरत पर्फ के बारे में जिसे हम करवा चौत कहते हैं इस बार 2024 को करवा चौत आ रहा है 20 तारिक को और सुबा साड़ी 6 वजे से करवा चौत आपकर शुरू हो जाएगा क्या करना है कुछ लोग परिशान है अपने पती से तो क्या करें कि हमारे सुनने लग जाए तो ये दिन एक ऐसा दिन है जिस दिन सारी vibrations हम जैसी स्त्रियों के पास होती है बस क्या करना है उस जादू की छड़ी को बस घुमाना है और जो हम चाहेंगे उस दिन हमें मिल तो मैं छोटे-छोटे ऐसी आपको ध्यान पूर्वक उपाये बताऊंगी अवय करवा चौत के दिन आप कर लेते हैं तो कितना भी कर्स चड़ा हो पती सुनता नहीं है प्रेम संबंध में प्राबलम है डेली आप्शिकल्स आ रहे हैं वो सब कुछ खतम हो जाएंगे तो क् जल्दी समझते हैं इस दिन के बारे में और करवा चौत की एक बार आप सभी मेरे साथ जुड़ी हैं मेरे चैनल रिखी गयांके मात्यम से मैं डॉक्टर यामनी आप सभी को बहुत बहुत बदाई देती हूं देखें करवा चौत सुभा का त्योहार है इस दिन जल्दी सु इसी के लिए ही मिला है तो छोटे उपाय करने से छोटे छोटे संकल्फ लेने से यह त्योहार हमारा शुरू हो जाता है 20 तारीक की सुभा सारे 6 बजे से तो नहां दो लीजे और सुहागिन महलाए 16 सिंगार इस दिन करना ना भूले जो जो आपके शिंगार है चांदी यान बिंदी लेनी है जितना आपको लेना इस दिन आप खरी दिये खुद भी पहनिये दूसरों को भी सुहागिन स्त्रियों को दीजिए और जी भड़के जो जो आपकी इच्छा हैं सुहाग को लेकर आप इस दिन जरूर कीजिए इस दिन विशेश का लाल और पीले वस्र पहन जो भी आपकी इच्छा है अगर ये दौनों आप नहीं पहन पाते तो हरे का प्रयोग कर सकते हैं ये तीन विशेश रंगों का इस दिन सबस्यादा महत्व है अब बात करते करवा चौद के दिन चंद्र देव की आराधना की जाती है जब पूरे दिन महला बिना खाए स्वस्त रहे इस वक्त तो समझ लीजे स्वस्त रहना सबसे बड़ी चीज़ है दीर गायू रहे स्वस्त रहे और चंद्र पर जब जल चढ़ाती है अपने संकल्ब के साथ में तब ये प्लूरा हो जाता है जो आप कलश है जिसके अंदर आप रखते हैं अपने के लिए से ह अलावा बांदिये उसका रोली चामर करी और सतिया बनाना अपने करवे पर ना भूले और अपना जोभी संकल्ब पर इसे चाहते हूं इस प्रकात संकल्ब के आपको पूरी कर पूर्थी करनी है और एंड में वो जल पूजा पाठ कथा सुनने के बाद अप चंद्र पर जल रहन नहीं करना यह आपको हमेशा ध्यान रखना है जल नहीं लेना कुछ खाना पीना नहीं है पती की आप जब जल चंद्र पे चड़ाने के बाद ही खाएंगी पिएंगी यह विशेश इस दिन का कहते ना बिना जल लिए इस दिन पूरे दिन इस्तरी रहती है और पहले इस आपको नेवान है चोँ पिलाएगा चाहिए अपको मीठा खिला यहाँ जल भी के आगए अगे अपने पती खिलाएए पिलाई और अपने संकल्ब गीजया जो भी विशे जो चीजे आप थाली में रखते हैं दीर गायों के लिए सबसे पहले मैं बता दूँ उसमें केसर जरूर होगी मिश्रिया बताशे जरूर होगी और थोड़ी सी चने की दाल अपनी प्लेट में आप जरूर सचाहिए और जब चंदर को आप अरक देरी हो तो यह भी सिंदूर चड़ा के उनसे अब प्रात्ना करेंगी और जो भी संगार चूड़िये जो आपकी इच्छा क्रिया सब भाव कर रहत है आप चड़ाईए और उनसे प्रात्ना कीजिए कि भाई दिखिए मैं आपको चड़ा रही हूं यह मेरी संकल की पूर्ती कीजिए जो इस व कारते के हो नंदी हो वहाँ परिवार के साथ उन्हें दुर्वा चड़ाना ना बूले कितने भी हिटन आपकी मैरेज लाइफ में आ रहे हैं प्यार में संबंदों में कमी है जो उससे सवाल करती रहती है कि मैदम शादी चलती है लेकिन नहीं चल रही बहुत अच्छे जीवन की आप प्रातना कीजिए अब जिन लोगों के हस्बंद का देख का या जिंगों की कहते ना बहुत हिगन ऑप्सिकल्स हस्बंद की लाइफ के लिए या उनको स्वास तुमका ठीक नहीं रहता है स्वास ठीक पती का नहीं रहता है तो उन्हें विशेश हल् प्रावती को गड़ेश जी को चंद्र को अवश चढ़ाने अपनी इच्छा रखने कि भाई मैं यह चाहती हूं कि यह परिशानिया मेरे जीवन से या यह सब जुदूर हो जाए सोला सिंगार आप एक कोडली बनाई उसमें सारे सिंगार का समान रख दीजिए और यह शिंगार आपको चड़ाना है आप जिंका प्रेम में विश्वास नहीं रहा है या प्रेम चिंका टूड़ या उनके लिए विशेश उपाएं बता रही हो उन लोगों को भी करना है य जिससे के आपके प्रेम में अप्स्टिकल्स आ रहे हैं तो भी दूर हो जाए जिन लोगा पती की स्वास्त ठीक नहीं है स्वास्त की परिशानी चल रही है उनके लिए भी आज में उपाए दे रही हो भी कीजिए पीली सरसों का प्रयोग जरूर करें और जिस बैड़ूम म नमारी है पर हस्बेन वाइफ की बीच में फाइनेंशल ऑप्षिकल्स फाइनेंशल प्रॉब्लों जिसके कारण रिष्टा ख्राब हो रहा है तो इस दिन जो भी आपको वस्तर पहनने वह रेश्मी पहनने हैं मैंने आपको सज्जेस्ट दो कलर करी दिये आप तीसरा कलर ग है यह संकल्प की चाहती हूं यह विशेश हमारे लिए हम जो चाहेंगे इस दिन मिलेगा अब यहां मैं बात करऊंगी आपकी खुद की हैल्ट की इसदिन अपपने शरीप पे चानी का प्रयोग अवश्य करें सवरण को अवश्य करें आटीफिशनी चीज़े कम धारनं करे या तो प्योर गोल्डा वेर कर सकती है या आप चांदी वेर कर सकती है इस दिन मंगल सुत्र पहनने का अध्यादिक महत्व है यह आपके बच्छुटा सा मंगल सुत्र है तो आप विशेश कीजिए और उस मंगल सुत्र पे भी थोड़ा सा रोली सिंदूर लगा के ही स्माते पर धारंग करके उसे आप धारंग करें उसका भी विशेश महत्व है जिन लोगों को मुझसे मुझसे सवाल करते हैं नहीं है हमारे पास में मंगल सुत्र या किस तरीकी से अमारे गोल्ड है तो मैं आपको कहूंगी पीले धागा आप ले लीजिए उसमें अपने पती के न इसके हातों से भी उसे धारंग कर सकती है तो ये धागा ये आपके लिए मंगल सुत्र का काम करें को जब भी आपको मंगल सुत्र पहनना है जब भी आपकी इच्छा है आप इसी धागे को लाइफ लॉग पहन सकती है छोटटे उपाई हमें बहुत आगे तक ले जाते और जो लोग मुझसे जोड़े हुए हैं जो ये वीडियो देख रहे हैं आप सभी को करवाचवत की बहुत बहुत बताई और मैं आशा करती हूँ ये करवाचवत बहुत ज़्यादा मंगल में हो आप सभी के लिए जब तक के लिए मुझसे जोड़े भेमे के लिए कनने बहु झाल झाल